हेलो एवरीवन, बायोएनर्जेटिक्स की सीरीज़ का थर्ड वीडियो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। अभी तक हम बायोएनर्जेटिक के केस में दो वीडियो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फर्स्ट वीडियो हमारा टोटली बेस्ड था बेसिक ऑफ बायोएनर्जेटिक्स पे, जिसमें हमने देखा था कि एंथैल्पी क्या होती है, एंट्रोपी क्या होती है, Gibb's free energy का बेसिक पार्ट, एंथैल्पी, एंट्रोपी और Gibb's free energy में रिलेशन। ये फर्स्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था। बायोएनर्जेटिक्स के सेकंड पार्ट में हमने डिस्कस किया था कि Gibb's free energy कैसे के equilibrium या equilibrium basically mass action ratio के साथ कैसे एसोसिएट होती है, स्टैंडर्ड Gibb's free energy और एक्चुअल Gibb's free energy में डिफरेंस क्या था, ये हमारा बेस था सेकंड वीडियो पे। उस सेकंड वीडियो में हमने उससे रिगार्डिंग कुछ न्यूमेरिकल या फॉर्मूलाज देखे थे कि कैसे किन फॉर्मूलाज के थ्रू आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। सेकंड वीडियो में हम ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे। आज का वीडियो हमारा बेस्ड होगा coupling ऑफ reaction. आज का वीडियो बेसिकली किस पे बेस्ड होगा? coupling ऑफ reaction या coupled reaction. coupled reaction कि coupled reaction होती क्या है, coupling ऑफ reaction या coupled reaction क्या होती है। coupled reaction नाम से ही समझ में आ रहा है, दो रिएक्शन की कपलिंग करेंगे, दो रिएक्शन होगी जो एक दूसरे के साथ कपल्ड होगी, कहीं ना कहीं लिंक होगी। बट कंडीशंस क्या हो सकती है दो रिएक्शन के कपल होने की और क्यों कपल होती है? सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारे माइंड में आता है कि क्यों हम coupling ऑफ reaction पढ़ते हैं, क्या रीजन है कि दो रिएक्शन एक दूसरे के साथ कपल होती हैं। तो बहुत ही सिंपल सी बात है, सपोज एक रिएक्शन को एनर्जी की रिक्वायरमेंट है और वो एनर्जी उसे फुलफिल नहीं हो पा रही है, उसे किसी प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करना है, उसे जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो एनर्जी उसे किसी दूसरे एनर्जी या किसी दूसरी रिएक्शन के थ्रू मिल रही है, तो वो क्या करेगी, उस रिएक्शन के साथ कपल हो जाएगी। वो रिएक्शन जितनी एनर्जी रिलीज कर रही है, मतलब एक्सर्गोनिक रिएक्शन हो रही है, वो एक्सर्गोनिक पार्ट या एनर्जी का वो पार्ट एंडरगोनिक रिएक्शन में यूज हो जाएगा और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर देगा। मतलब एक एंडरगोनिक रिएक्शन को, एक अनफेवरेबल रिएक्शन को, एक नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को स्पॉन्टेनियस रिएक्शन में कन्वर्ट करने के लिए बेसिकली रिएक्शन को कपल्ड किया जाता है। सब ध्यान से समझिएगा, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है, इजीली सबस्ट्रेट किसमें कन्वर्ट हो रहा है, प्रोडक्ट में। नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हमने देखा था जिसमें सिस्टम क्या करेगा, एनर्जी को गेन करेगा, एनर्जी उधार लेगा, कह सकते हैं एनर्जी उधार लेके वो काम कर रहा है, तो वो कैसी होती है आपकी non spontaneous reaction. Spontaneous reaction मतलब उसके पास सफिशिएंट एनर्जी है कि वो एनर्जी रिलीज भी कर रहा है, फिर भी वो स्टेबल कंडीशन में वो वर्क डन कर रहा है। बल नॉन स्पॉन्टेनियस कंडीशन मतलब उसको वर्क डन करने के लिए किसी और से एनर्जी उधार लेनी पड़ रही है।
इतने किलो जूल एनर्जी उधार मिलेगी, तब वो क्या करेगा, वर्क डन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। तो नॉन स्पॉन्टेनियस कंडीशन एक एंडरगोनिक रिएक्शन को एक्सर्गोनिक रिएक्शन में कन्वर्ट करने के लिए, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन में कन्वर्ट करने के लिए हम किसकी स्टडी करते हैं, couple reaction की। कपलिंग के थ्रू एक एंडरगोनिक रिएक्शन को किसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है, एक्सर्गोनिक रिएक्शन में, या एक नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को फेवरेबल या स्पॉन्टेनियस कंडीशन में कन्वर्ट कर दिया जाता है ताकि वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करे और ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करे। कैसे हो सकती है? अब दो रिएक्शन को कपल करने की कंडीशंस क्या-क्या हो सकती है? फर्स्ट, फर्स्ट है दोनों रिएक्शन सिक्वेंशियल होना चाहिए। दोनों रिएक्शन कैसे होनी चाहिए? सबसिक्वेंट या सिक्वेंशियल होना चाहिए। उन्हीं दो रिएक्शन को आप कपल कर सकते हैं जो सीक्वेंस में हो, ठीक है। दोनों रिएक्शन सिक्वेंशियल होना चाहिए, कंडीशंस है बेसिकली। सेकंड कंडीशंस क्या होती है? दोनों रिएक्शन के बीच में एक कॉमन इंटरमीडिएट होना चाहिए। दोनों रिएक्शंस के बीच में क्या होना चाहिए? एक कॉमन इंटरमीडिएट होना चाहिए। यदि कॉमन इंटरमीडिएट नहीं होगा तो वो दो रिएक्शन कपलिंग में नहीं आती है। तो दोनों रिएक्शन के बीच में क्या होना चाहिए? एक कॉमन इंटरमीडिएट होना चाहिए। थर्ड रिएक्शन, उन दोनों इंटरमीडिएट या जिन दोनों रिएक्शन की आप कपल्ड कर रहे हैं उसकी standard free energy change negative होना चाहिए, या डेल जी नॉट की वैल्यू कैसी हो जानी चाहिए? नेगेटिव। तो ध्यान रखिएगा थ्री बेसिक कंडीशंस कि दो रिएक्शन को कपल कब कर सकते हैं। फर्स्ट कंडीशन, दोनों रिएक्शन कैसे होनी चाहिए? सिक्वेंशियल होनी चाहिए, सीक्वेंस में होनी चाहिए। सिक्वेंशियल रिएक्शंस या सीक्वेंस में होनी चाहिए, सबसिक्वेंट रिएक्शन होनी चाहिए। सेकंड रिएक्शन, उनके बीच में कॉमन इंटरमीडिएट होना चाहिए। कॉमन क्या होना चाहिए? इंटरमीडिएट होना चाहिए दोनों रिएक्शन के बीच में। दोनों रिएक्शन के बीच में कुछ कॉमन इंटरमीडिएट होगा, उन्हीं दो रिएक्शन को क्या कर सकते हैं हम? कपल कर सकते हैं। थर्ड कंडीशन, ओवरऑल ये टोटल डेल जी नॉट की value, del G standard total की वैल्यू कैसी होनी चाहिए? बेसिकली नेगेटिव होनी चाहिए, तभी बायोलॉजिकल सिस्टम में वो रिएक्शन कैसी होती है? कपल्ड हो सकती है। तो कपलिंग ऑफ रिएक्शन के थ्री बेसिक पॉइंट्स जो हमें ध्यान रखना है। अब मेन क्वेश्चन ये आता है कैसे, कब होगा। सपोज ए ने बी का प्रोडक्शन किया, ठीक है, बी ने सी का प्रोडक्शन किया, ए से बी बन रहा है, बी से सी बन रहा है, इसकी एक standard free energy change fixed है, डेल जी नॉट वन से डिनोट करेंगे, सपोज एक्स वाई जेड जो भी हुई, del G naught two plus Y जो भी हुआ उसकी सिस्टम। अब इन दोनों, याद रखिएगा कैसे कैलकुलेट होगा, इन दोनों के बीच में कॉमन इंटरमीडिएट है बी, ठीक है, ये एक वैल्यू कैसे लेके चलते हैं हम, नेगेटिव।
दोनों के बीच में कॉमन इंटरमीडिएट है, दोनों सिक्वेंशियल रिएक्शन है, तो ये दोनों कैसे हो सकती है, कपल हो सकती है। कपलिंग रिएक्शन में कहा जाता है कि standard free energy change क्या होता है, total standard free energy change additive होता है दोनों सिक्वेंशियल रिएक्शन का। सपोज ये फर्स्ट रिएक्शन है आपकी, ये सेकंड रिएक्शन है, तो डेल जी टोटल क्या होगा, फर्स्ट और सेकंड रिएक्शन का additive होगा। डेल जी टोटल क्या होगा, del G naught one plus del G naught two. Total standard free energy change दोनों सिक्वेंशियल के standard free energy change का additive होती है। ध्यान रखिएगा, दो रिएक्शन आपको गिवन है, थर्ड रिएक्शन के आपको पूछा जाए कि standard free energy change क्या होगा, उनकी standard free energy change दी हुई है दोनों की, तो ध्यान रखिएगा दोनों का additive ही क्या होगा, थर्ड रिएक्शन का standard free energy change होगा। मतलब ए से सी के बनने की energy, standard free energy change किस पे डिपेंड करता है, डेल जी स्टैंडर्ड टोटल पे। ठीक है, तो ये क्या था, दोनों के बीच में कॉमन इंटरमीडिएट है, दोनों सब सिक्वेंशियल रिएक्शन है, दोनों का डेल जी स्टैंडर्ड कैसा होगा, नेगेटिव में आएगा। वैल्यू पे डिपेंड करता है कि वैल्यू किस फॉर्म में, यदि वैल्यू पॉजिटिव है तो उसका पॉजिटिव, बट बायोलॉजिकल सिस्टम में स्टैंडर्ड कंडीशन क्या होनी चाहिए, डेल जी स्टैंडर्ड की वैल्यू नेगेटिव, के वही रिएक्शन क्या होती है, कपलिंग में जाती है। अब coupling ऑफ reaction का ये क्या था, standard free energy की चेंज में कि दोनों रिएक्शन कब कपल्ड हो रही है, जब उनकी standard free energy change क्या कर दी हमने, additive हो गई। Standard free energy change कैसे हो जाती है, additive हो जाती है। बहुत बे-, बेस्ट एग्जांपल और सिंपल सा है, हमने ग्लाइकोलाइसिस का पाथवे देखा था, ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना था। सिंपल से देखते हैं, ग्लूकोज, ग्लूकोज से एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट एक्सेप्ट करता है और किसका फॉर्मेशन कर देता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का, प्लस वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो जाता है, एच टू ओ रिमूव हो जाता है। इस कंडीशन में एक standard transformed free energy change क्या होता है, standard free energy change plus thirteen kilo joule per mole. Del G की यूनिट हमें पता है क्या होती है, thirteen kilo joule per mole. Next step में अब इसमें थर्टीन किलो जूल पर मोल का क्या आपको समझ में आ रहा है, एंडरगोनिक रिएक्शन है, सिस्टम को वर्क डन करने के लिए इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है जो उसने सराउंडिंग से एब्जॉर्ब की है, जो उसने किसी से उधार लिए तब जाके उसका काम बना है। वर्क डन करने के लिए उसे इतनी एनर्जी किसी और से लेनी पड़ी है तब जाके उसने वर्क डन किया है। क्योंकि Gibb's free energy होती क्या है, वो एनर्जी जो वर्क डन के लिए रिस्पॉन्सिबल हो, जो काम करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो, वो एनर्जी क्या कहलाती है, Gibb's free energy. अब ये एनर्जी, इसको एनर्जी दी किसने, मतलब कोई एक्सर्गोनिक रिएक्शन इसके साथ कपल्ड थी, कोई एक्सर्गोनिक रिएक्शन नहीं इस रिएक्शन को चलाया, मतलब कहीं से ये एनर्जी रिलीज हुई है, उससे इसने एनर्जी अब्जॉर्ब करेगा और वही सिस्टम को आगे पाथवे या प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेगा। अब ये इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का डोनर कौन होता है, बेसिकली सबसे most important ATP, energy currency के रूप में कहा जाता है एटीपी को। जब एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट डिसोसिएट होता है तो किसका फॉर्मेशन करता है, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट और एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट।
एटीपी की हाइड्रोलिसिस होती है तो क्या बनाएगा वो, एडीपी प्लस पीआई में डिसोसिएट होगा। अब इस कंडीशन में डेल जी स्टैंडर्ड की वैल्यू होती है माइनस थर्टी किलो, थर्टी पॉइंट फाइव या थर्टी टू पॉइंट फाइव लिखा रहता है कहीं कहीं, किलो जूल पर मोल। अब ये एक एक्सर्गोनिक रिएक्शन है, ये एक एंडरगोनिक रिएक्शन है। इस ग्लूकोज को इनऑर्गेनिक फॉस्फेट किसने दिया है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट ने एनर्जी दी है, तभी जाके इसने क्या किया है, ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन किया है। मतलब जब तक एक एटीपी अपना फॉस्फोरिल ग्रुप डोनेट नहीं करेगा या एनर्जी नहीं देगा तब तक ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट नहीं बन सकता। मतलब ये दोनों रिएक्शन कहीं ना कहीं क्या हो गई, कपल्ड है, coupled reaction है। एटीपी ने अपनी हाइड्रोलिसिस कराई, उसके हाइड्रोलिसिस से जितनी एनर्जी रिलीज हुई उस एनर्जी को किसने, ग्लूकोज ने एक्सेप्ट किया और उसको एब्जॉर्ब या गेन करके ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन किया। मतलब दोनों रिएक्शन कैसी चल रही है, कपलिंग में चल रही है। अब यदि आपसे पूछा जाए कि इन दोनों रिएक्शन का overall standard free energy change क्या होगा, तो हमें याद है कैसे निकालते हैं हम standard free energy change, del G standard total is equal to दोनों रिएक्शन का additive होता है स्टैंडर्ड फ्री एनर्जी चेंज, तो standard free energy change total thirteen kilo joule plus minus thirty point five kilo joule, तो निकाल सकते हैं हम कितना हो जाएगा, अराउंड सेवनटीन के अराउंड इसका किलो जूल में आपका आ जाएगा डेल जी टोटल। तो ये होता है बेसिकली डेल जी टोटल निकालने का फॉर्मूला कि कैसे निकालेंगे और क्या होती है स्टैंडर्ड फ्री एनर्जी चेंज या additive standard free energy change. Additive का मतलब ही ये होता है एक एंडरगोनिक रिएक्शन, ये कैसी थी बेसिकली एंडरगोनिक रिएक्शन, एंडरगोनिक और एक्सर्गोनिक रिएक्शन को कपल्ड किया जाए तो बेसिकली उस कपलिंग में एक्सर्गोनिक रिएक्शन से जो हीट रिलीज होती है एंडरगोनिक रिएक्शन उसको एक्सेप्ट करके रिएक्शन को फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कराती है या उस रिएक्शन को फेवरेबल बनाने की कोशिश करती है। तो वो रिएक्शन क्या कहती है, coupling of reaction. Coupling of reaction में आपने देखा होगा कि इसमें वाटर मॉलिक्यूल को हमने एज अ कंसिडर नहीं किया है। इन और कॉमन इंटरमीडिएट है कौन सा है, वाटर मॉलिक्यूल भी है और एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट भी है, इसीलिए दोनों रिएक्शन को कपल किया है। बट वाटर मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन हम ऐड नहीं करते हैं, क्यों? क्योंकि जनरली ये कहा जाता है कि वाटर मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन रिएक्शन में सेम रहता है। रिएक्शन में जब भी वाटर मॉलिक्यूल यूज होता है उसका कंसंट्रेशन fifty point, fifty five point five molar concentration उसका सेम बना रहता है। जितना वाटर मॉलिक्यूल यूज होता है उतना वो, जितना यूज होगा उतना रिलीज भी हो जाता है।
तो वाटर मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन सेम रहता है, इसीलिए उसे कंसीडर नहीं किया जाता है। ठीक है, तो नॉर्मल ये सबसे सिंपल पाथवे था जो हम ग्लाइकोलाइसिस में हमेशा पढ़ते हैं या एटीपी के केस में आप हमेशा देखते हैं। क्यों? क्योंकि एटीपी क्या है, हाईएस्ट एनर्जी सोर्स, या तो वो एडिनोसिन डाइफॉस्फेट या इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में टूटेगा, या फिर सेकंड कंडीशन क्या हो सकती है, एएमपी प्लस पायरोफॉस्फेट में वो डिसोसिएट हो जाए, पायरो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के फॉर्म में वो डिसोसिएट हो जाए। ठीक है, तो ये दो फॉर्म हो सकती है, दोनों फॉर्म में एनर्जी रिलीज अलग-अलग होंगे। ये था आपके standard free energy change कैसे होते हैं, additive होती है। यदि के equilibrium के बारे में कहा जाए, ध्यान रखिएगा के equilibrium, यदि equilibrium constant के केस में कहा जाए कि सपोज दो इक्वेशन दी गई है आपको कि ग्लूकोज से इनऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को एक्सेप्ट किया ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट की कंडीशन में, इस केस में के equilibrium गिवन था या फिर रिएक्टेंट प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन दिया है। सपोज के equilibrium इस कंडीशन में कुछ भी दोनों कंडीशन के के equilibrium आपको गिवन है, ठीक है, वन और टू सपोज। अब आपको ये कहा जाए कि इन दोनों रिएक्शन में ओवरऑल रिएक्शन का के equilibrium क्या होगा, तो ध्यान रखिए के equilibrium कैसे निकालते हैं। डेल जी स्टैंडर्ड तो additive होता है, बट के equilibrium क्या होता है, multiplicative, मतलब उसका प्रोडक्टिव फॉर्म होगा, उन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से निकलेगा। के equilibrium कैसे निकलता है, total K equilibrium, K equilibrium total is equal to K E Q one into K E Q two. या तो उनका रिएक्शन, रिएक्टेंट अपॉन प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन आपको गिवन होगा या के equilibrium की वैल्यू गिवन होगी। डेफिनेटली डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं, इनडायरेक्टली पूछा जाए कि equilibrium constant पे प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन इतना था, रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन इतना था, तब उसका टोटल के equilibrium की वैल्यू क्या होगी। तो टोटल के equilibrium क्या होता है, दोनों का multiplicative, और स्टैंड टोटल डेल जी क्या होता है, दोनों का additive. तो ध्यान रखना है, बहुत बेसिक सी बात है दोनों के केस में कि डेल जी स्टैंडर्ड क्या होगा, ये केस में ध्यान रखना है आपको कि डेल जी स्टैंडर्ड क्या होगा और टोटल के equilibrium क्या होगा, दोनों रिएक्शन का टोटल के ई क्यू कैसे निकालेंगे। तो के ई क्यू की बात की जाए तो multiplicative और डेल जी स्टैंडर्ड की बात की जाए तो टोटल या additive होगा वो। ठीक है, डेल जी के केस में ये कहा जाता है Gibb's free energy के केस में कि Gibbs free energy generally path independent होती है, स्टेटिक इक्वेशन होती है। पाथ इंडिपेंडेंट है मतलब उसको कोई मतलब नहीं है कि रिएक्शन किस पाथ से चल रही है, उसे फाइनल और इनिशियल प्रोडक्ट से मतलब होता है कि फाइनल अमाउंट में कितनी एनर्जी रिलीज हुई और इनिशियल अमाउंट में कितनी एनर्जी। तो ध्यान रखिएगा Gibb's free energy हो गया, वो कैसी होती है, बेसिकली पाथ इंडिपेंडेंट होती है, रिएक्शन मैकेनिज्म से उसे कोई मतलब नहीं होता है, वो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के कंसंट्रेशन या उसी पे बेसिकली डिपेंड करती है कि फाइनल और इनिशियल वैल्यू क्या है।
तो ये था आपका basically coupling of reaction bioenergetics के सीरीज का थर्ड पार्ट, जिसमें हमने देखा कपलिंग ऑफ रिएक्शंस क्या होती है, रिएक्शन कपल्ड कैसे होती है, standard free energy change additive क्या होते हैं, प्रोडक्टिव क्या होगा कि equilibrium प्रोडक्टिव कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये सब हमने स्टडी किया। I hope आपको ये सीरीज का थर्ड पार्ट भी इजीली समझ में आएगा। जहां भी आपको डाउट है आप बिल्कुल मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जो भी डाउट है आप मुझे कमेंट करके पूछें। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.